वेलकम बैक टू दा क्लास दिस इदा टेस्ट नमबर सेवंटीन फुर यूपीट्र प्लसी मंडी परिसद एग्जामिनेशन तूथाउजन नाइनटीन मैं आपके लिए लेकर आए हूं हिंदी में चलिए स्टार्ट करते हैं करेंट अफेर्स का इंपोर्टेंट सेशन है चैन पीडिएफ नोट्स इसका जरूर मिल जाएगा इंपोर्टेंट है एक एक प्रशन चले स्टार्ट करते हैं कुई क्रिविजन दोहार अठारे का एक साल तक की करेंट अफेर्स में पूछी जाएगी स्क्रीन पर एक आंसर है स्क्रीन पर एक कुस्टन है जली से इसका आंसर दो अपरेल 2018 को राश्ट मंडल खेलों में भारत का पहला स्वाण पदक किस ने जीता इन में से भारत का पहला गोल्ड कौन लाया 21 राश्ट मंडल खेलों में 2018 में जली से बता दिये चले स्टार्ट करते हैं एक प्रशन इंपोर्टेंट है दो से तीन सेगिंड का टाइम आ बताईए चल दी इन में से राश्टी साक्षर्ता दिवस राश्टी समुद्र दिवस राश्टी अपरियावन दिवस करेक्ट आंसर है पांच अपरेल 2018 को राश्टी समुद्र दिवस मनाया गया पूरे देश भर में नेक्स्ट है अपरेल 2018 को 21 वे राश्ट मंडल खेल जिनको बोलते हैं Commonwealth Games खेलों की पहली पदक विजयता कौन बनी पहली पदक विजयता बनी ध्यान देना इन में से कौन है वो वो किसी भी देश की हो सकती है कौन बनी है तलाह रोबर्सन कौन बनी है नाम है इनका तलाह रोबर्सन क्या ह यह एक अमेरिका की मुक्के बाज है और तलाह रोबर्सन जो है वो ओस्टलिया की मुक्के बाज है ध्यान दीजिए नेक्स्ट है अप्रेल 2018 को राष्ट मेंडल खेलो में भारत का पहला सौन पदक किस ने जिता अभी तक तो पहला सौन पदक था जो ओस्टलिया की तलाह रोबर्सन ने जीता जो एक इन में से किसे आंदरप्रदेश राज्य का उपकलेक्टर निक्त किया गया है बताईए आंदरप्रदेश राज्य का उपकलेक्टर कौन निक्त किया गया है इन में से दोहर अठारे में नेक्स्ट है दोहेर अठारे में संपन हुए कॉमनवेल्थ गेम्स कहां आउजित किये गए थे इंपोर्टेंट प्रेशन है इंपोर्टेंट है इजी है लेकिन थोड़ी सी गलती से गलत हो जाता है बताइए जल्दी नई दिल्ली गोल्ड कोस्ट सिंगापूर करेक्ट अंसर है गोल्ड कोस्ट गोल्ड कोस्ट कहां पर है तो उस्टलियम है गोल्ड कोस्ट इंपोर्टेंट है याद रगी स्टुडेंट इसको रिवाइस करते हैं रिवाइस करते हैं लेकिन एक्जाम जिस दिन होता है चार पांच दिन पहले नहीं पढ़ते तो भूली जाते हैं आप वशा इन में से कोई नहीं बताइए करेक्टर नसे क्या है इन में देगे विराट कोहली भी नहीं है रिशाप पंत भी नहीं है वशा भी नहीं है इन में से कोई नहीं इसका अंसर हो जाएगा क्योंकि ये सम्मानित किया गया मिताली राज को किसको मिताली राज को सम्मानित कि गया है sports person of the year next है अप्रेल 2018 को भारत का सबसे स्वच हवाई अड़ा किसे घोशित किया गया है ये किया गया है मंगलूरू हवाई अड़ा जॉली गरांट नहीं है इंद्रा गांदी इंटरेशल एरपोर्ट नहीं है सबसे स्वच है दोहर अठारे का मंगलूरू हवाई कौन से नंबर के commonwealth game संपन हुए तो 21 में commonwealth game संपन हुए इंपोर्टेंट है याद रखिए इसको ये नंबर में पूछा जा सकता है वर्ड दोहर अठारे में निम्लिकित में से किस देश ने सरकारी नोकिरियों में आरक्षणी समामत कर दिया से कौन सा देश है वह इसा भारत ने बंगला-देश ने नेपाल ने लिए इनडिया या बंगला डेश है तो करेक्ट आंसर यहां पर हो जाएगा वह बंगला सबसे बड़ा सौर पार्क कहां पर बनेगा बताइए यह बनेगा गुजरात में सबसे बड़ा सौर पार्क जो बनेगा गुजरात में नई दिल्ली मार के गलत्मित कर देना नेक्स्ट है छे अपरेल दोहर अठारे को बिस इस तर पर किस दिवस के रूप में मनाया गया किस दिवस के रूप में मनाया गया छे अपरेल दोहर अठारे को तो अंतराश्टे खेल दिवस के रूप में मनाया गया किसके रूप में अंतराश्टे खेल दिवस के रूप में नेक्स्ट है नहीं है मद्ध्य प्रदेश में तो संतोष ट्रोफी टूनामेंट 288 का जीता है केरल ने किसको हराया है बंगाल को हराया इंपोर्टन्ट है नाइक्स्ट है वर्ज 288 में किंदो देशों के बीच पहली कंटेनर ट्रेन के ट्रायल रन को कलकत्ता सहर से हरी जंडी दिखाए गई पताइए किंदो देशों के अब देखे कलकत्ता मान लिजा इस तरफ है वेस्ट पंगॉल तो उसके सटी कौन सा देश हो सकता है ऐसा तो ट्रेन कहीं पर नेपाल भी जा सकती है नीचे स्रीलंका की तरफ भी बंगलादेश की तरफ लेकिन यहां करक्टर अंसर बहरत और बंगलादेश के बीच पहली कंटेनर ट्रेंश चलाई गई है ट्रायल के लिए उसका ट्रायल हो गया अब वो रेगुलर चलेगी कहां से चलेगी भारत और नेक्स्ट है कंटेनर भर कर जाएंगे उसमें 12 अप्रेल जिसमें कुरूड ओयल भी जा सकता है आ भी सकता है और भी जो कच्छा माल है यह आपसी सीमाओं के भी जादान परदान करते हैं एक दूसरे सराष्ट नेक्स्ट है चलिए 12 अप्रेल 2018 को बिस्व के नंबर वन दूस बैड्मिंटन खिलाडी बोल रहा है विस्व का वो भी देखिए नबाग जोकव इस तो टैनिस खेलते हैं मारिया सरापो वो महिला ओपर से टैनिस खेलते दी तो होगा नहीं कि दम भी सिरिकान था इसका अंसर इंपोर्टेंट है याद रखिए बैड्मिंटन से किसे सम्मानित किया गया अमिताब बच्चन स्वर्गी अभीनेता बिनोत खन्ना को मिला है दादा साफ हाल के पुरुषकार यह इंपोर्टेंट है याद रखिए इसको नेक्स्ट है दोहर अठारे का पूच्छे तो है डॉक्टर अंबेटका राष्टे इसमारक का इसमारक के दोहर अठारे में हो गया इसको दोहर अठारे में संपन कमन वैल्थ गेम जिनको बोलते हैं राष्ट मंडल खेल में सुन पदक जीतने वाले सबसे यूबा भारते खिलाडी कों नेकिए पहला पदक पहला सुन पदक तो मीरा भाई चानू ने जीता भारत तोलन म तेकिन यह बोला सबसे कम उमर के भादते खिराडी का नाम बता दो कौन है इन में से सबसे कम एक का यह आजित भनवाला कौन है अजीष भनवाला नेक्स्ट है इंडिया मॉबाइल कॉंगरेस को इस ते निनि音जें कहाゃ Daniel Co तो उन पर एक-एक मोबाइल फॉन तो सबके बास हो गई होगा तो दिल्ली में सबस्याद मोबाइल फॉन इस तरह से आद कर लो 21 वे राश्ट मंडल खेलों में मुख्यवाजी में सौन पदक की बात हो रही है देखे कॉमन वेल्थ गेम में सौन पदक जीतने वाली पहली भा खेला तो है नहीं तो कट जाएगा यह मीरा भाई चानू भारत तोलन खेलती है तो भी कट जाएगा एमसी मेरिकॉम बनी है इंपोर्टन्ट है नेक्स्ट है कि 21 वे राश्ट मंडल खेलों में भारत का कौन सा इस्थान रहा बताईए थे कि पहले इस्थान पर तो ऑस्ट्र से याद रखना अगर गोल्ड आया तो 26 गोल्ड थे टोटल थे 66 नेक्स्ट है 21 वे राश्ट मंडल खेलों में पर्था मुझे इस्थान पर कौन से देश रहे देखिए अभी बताया मैंने कनाड़ा उस्ट्ले नहीं है भारत उस्ट्ले नहीं है पहले इस्थान पर अफ्चारीन मैं से बंगलूरू है नई दिल्ली है लखना हुए लेकि लखना हुआ तो है नहीं जैसे नई दिल्ली को पीछे कर दिया तो नई बंगलूरू ने सबसे आदे बेतन दिया दोयर 18 में जो भी वहां लोग काम कर रहे है प्राइवेट सेक्टर हो या फर गार्व सूदी अरब किस ने खोला सूदी अरब ने खोला नाइस्ट और अंतिम प्रश्न के और बढ़ते हैं आर्थिक स्वतंतरता सूचकांग 288 अर्थिक स्वतंतरता सूचकांग 288 में भारत का कौन सा इस्थान रहा बताई एक सो तीस निन्यानवय या हंड़ेट यह मैं से कोई न सब्सक्राइब रखिए चैनल को बैल आइकन को प्रेस रखिए अगर यह वीडियो पसंदाती है तो एक लाइक जरू करना शेयर कर दीजिए यूट्यूब का लिंक तो पता ही होगा आपको फेस्बूक पेज को जोईन जरूर कर लेना जाकर टेलेग्राम को जोईन कर लेजिए यह इंपोर्टन्ट है क्योंकि बल्क में सारे पीडियेफ एक साथ प्रोवाइड किया सकते हैं एक्जाम आने से पहले बहुत सारे जान से आकर जुड़े सकता है धन्याद